Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। पिछले साल की भांति इस साल भी आपको पढ़ाई ऑनलाइन क्लास के माध्यम से दी जाएगी ड्यू टू कोविड नाइन्टीन, लेकिन आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि आपकी सारी classes Edu Villa Point channel पर अवेलेबल होंगी। इसलिए आप इन सारी क्लासों को, इन सारे वीडियो को अपने दोस्तों के बीच भी शेयर कीजिए ताकि सारे दोस्त इस वीडियो का, इस क्लास का लाभ ले सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस पहले worksheet से, जो है क्लास एट की आठवीं कक्षा की सामाजिक विज्ञान भूगोल की पहली worksheet. तिथि है पाँच अप्रैल दो हज़ार इक्कीस। तो बच्चों, आज की worksheet हम शुरू करेंगे संसाधनों से परिचय। संसाधन जानते हैं, संसाधन किसे कहते हैं? संसाधन का मतलब होता है वे सारी वस्तुएं जो मनुष्यों के उपयोग के लिए हों, जो हमारी उपयोग में आती हैं, संसाधन कहलाती हैं। तो कौन-कौन से संसाधन होते हैं, हम उससे आज इस worksheet में परिचित रहेंगे। आप अंत तक हमारे साथ बने रहिए, सारे प्रश्न उत्तर भी करवाए जाएंगे। कह रहा है कि यहाँ अपने आसपास उपलब्ध संसाधनों की सूची बनाइए और उन्हें निम्न तालिका के अनुसार वर्गीकृत कीजिए। जैसे कि यहाँ देखिए, यहाँ दिया हुआ है घर बनाने में प्रयोग होने वाली सामग्री। तो घर बनाने में प्रयोग होने वाली सामग्री में क्या होता है? ईंट होता है जो मिट्टी से बनती है, सीमेंट होता है। सीमेंट किस चीज़ से बनता है? तो सीमेंट बनता है पत्थर और कुछ केमिकल से, तो सीमेंट होता है। और उसके बाद बेड है जो लकड़ी से बनती है। फिर घर में प्रयोग होने वाली सामग्री बेड है, लकड़ी से बनती है। और रसोई में प्रयोग होने वाली सामग्री चम्मच जो स्टील से बनती है। कुछ थालियां हैं जो फा, फाइबर से बनते हैं, या फिर स्टील की थालियां भी आप यूज करते होंगे, या फिर कहीं-कहीं पीतल की थालियां भी यूज होती हैं। और भोजन जो हम खाते हैं तो प्रकृति से प्राप्त होता है चावल, फिर हम उसको बनाते हैं, पकाते हैं, तब हम भात के रूप में उसको खाते हैं। और उसके बाद वस्त्रों के प्रकार हैं जो हम पहनते हैं, जैसे कमीज तो यह सूती हैं, सूत से प्राप्त होते हैं, कपास से प्राप्त होते हैं। तो इस तरह से ये सारी चीज़ें हमारे लिए क्या है, संसाधन है, क्योंकि ये हमारे उपयोग के लिए हैं, मनुष्य इनका उपयोग करता है, इसलिए ये संसाधन है। अन्य कोई वस्तु जैसे ईंधन है तो ईंधन में पेट्रोल ले लीजिए, गैस ले लीजिए, ये सब क्या है, संसाधन है और उन सब का हम उपयोग करते हैं। तो यही कह रहा है कि आपके आसपास जो संसाधन है उसकी सूची बनाइए और निम्न तालिका के अनुसार वर्गीकृत कीजिए। तो इस तरह से आप घर में प्रयोग होने वाली वस्तुओं की सूची बना सकते हैं।
घर बनाने में और घर में प्रयोग होने वाली वस्तुएं, रसोई में प्रयोग होने वाली वस्तुएं, भोजन जो हम खाते हैं। तो यहाँ देखिए जैसे कि यह मिट्टी है, तो मिट्टी पहले संसाधन नहीं थी, लेकिन जब इसको ईंट बना दिया गया तो यह संसाधन हो गया, उपयोगी हो गया। उसी तरह लकड़ी पहले कोई खास संसाधन नहीं था, लेकिन बेड बनते ही उसका उपयोग शुरू हो गया। और चम्मच स्टील से बनता है, स्टील का अगर चदरा हो तो हमारे किसी उपयोग का नहीं है, उसका कोई काम नहीं हो सकता, लेकिन उससे अगर बर्तन बन जाए, चम्मच बन जाए तो हम उसका उपयोग कर सकते हैं। और प्रकृति से प्राप्त जो धान होता है उससे हम चावल बनाते हैं, चावल से उसको पकाते हैं, पका के खाते हैं। और कपास का हम वैसे उपयोग नहीं करते हैं, जब उसका सूत बनाते हैं, सूत से वस्त्र बनाते हैं, तब सूती वस्त्र प्राप्त होता है जिससे हम कमीज सिलवाते हैं। तो इस तरह वस्तुएं धीरे धीरे संसाधन बन जाती हैं या फिर उनको मानवों द्वारा बनाया जाता है। ईंधन भी है तो पेट्रोल आता है क्रूड ऑयल के रूप में और फिर उसको शोधित करके हम लोग पेट्रोल बनाते हैं। अब यहाँ बात ये आती है, पॉइंट दो है कि अब इन वस्तुओं को दो श्रेणियों में विभाजित कीजिए। तो कौन-कौन से दो श्रेणियों में? कह रहा है वह वस्तुएं जिनका कोई आर्थिक मूल्य है। तो आर्थिक मूल्य जिन वस्तुओं को हम पैसों से खरीदते हैं वो वस्तुएं आर्थिक मूल्य वाली होती हैं। तो जैसे आप ईंट, ईंट क्या हो गया? ईंट हो गया आर्थिक मूल्य इसका है। चम्मच भी हम खरीदते हैं तो चम्मच भी क्या हो गया? चम्मच का आर्थिक मूल्य है। और कमीज का भी आर्थिक मूल्य है। मतलब जितनी सारी वस्तुएं हम खरीदते हैं उन सारी वस्तुओं का आर्थिक मूल्य होता है। आप पेट्रोल भी देख लीजिए, पेट्रोल हम खरीदते हैं तो पेट्रोल का आर्थिक मूल्य है। उसके बाद दूसरा कह रहा है वह वस्तुएं जिनका कोई आर्थिक मूल्य नहीं है, मतलब वो खरीदी नहीं जाती हैं, उनका कोई मूल्य नहीं। तो जब तक वस्तुएं हमारे लिए संसाधन नहीं बनती हैं, हमारे लिए उपयोगी नहीं बनती हैं, तब तक उनका कोई आर्थिक मूल्य नहीं रह जाता है। जैसे आप देख लीजिए मिट्टी, मिट्टी का कोई आर्थिक मूल्य नहीं है। लकड़ी तो कभी-कभी खरीदी जाती है, लेकिन अनुपयोगी लकड़ी जब तक उसका कोई सामान नहीं बनता है, इसका भी कोई आर्थिक मूल्य नहीं होता है। अब इसी तरह से जो वस्तुएं हमारे लिए संसाधन होती हैं, जो हमारे लिए उपयोगी होती हैं, उनका आर्थिक मूल्य हो जाता है, उनको हम लोग खरीदते हैं। लेकिन जो उपयोगी नहीं है उनका कोई आर्थिक मूल्य नहीं होता, उनसे कोई पैसा नहीं आता, उसकी कोई कीमत नहीं होती है। क्या आपको लगता है कि इन दोनों, ये दोनों ही वस्तुएं महत्वपूर्ण हैं? कारण बताइए। हाँ, आर्थिक मूल्य वाली वस्तुएं ही महत्वपूर्ण हैं और जिनका आर्थिक मूल्य नहीं है वो भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि दोनों उपयोगी हैं। क्योंकि आप लिखेंगे क्योंकि दोनों ही, दोनों ही उपयोगी हैं।
उपयोगी हैं, इसलिए दोनों महत्वपूर्ण हैं। अब देखिए, समय और तकनीक, टाइम और टेक्निक दो महत्वपूर्ण घटक हैं जो किसी वस्तु को संसाधन के रूप में परिवर्तित कर देते हैं। जैसे लकड़ी, और लकड़ी से जब हम बेड बनाते हैं, मेज बनाते हैं, कुर्सी बनाते हैं, तो यह संसाधन हो गया। तो इस तरह से समय और तकनीक दो महत्वपूर्ण घटक है। उसमें टाइम लगता है, उसमें टेक्निक लगता है, उसमें कुछ क्रियाकलाप होते हैं, तब जाके वो वस्तु हमारे लिए उपयोगी बन जाती है और उपयोगी बन के वो क्या हो जाती है, संसाधन बन जाती है। उदाहरण के लिए जंगल में उगने वाली किसी औषधीय पौधे, कोई अगर पौधा हो जिससे कुछ दवाई बनता हो जो अभी लोगों को मालूम नहीं है, शायद आज उसका कोई वाणिज्यिक मूल्य न हो, परंतु समय और तकनीक की मदद से जब कोई दवाई बनाने वाली कंपनी उससे दवाई बना लेती है और उस पर पेटेंट करवा लेती है तो वह संसाधन बन जाती है, उसका आर्थिक मूल्य हो जाता है। जैसे मान लीजिए अगर कोई पौधा है और उस पौधे के उपयोग के बारे में हम नहीं जानते हैं और पता चला कि इससे कोरोना की दवाई बनती है, तो क्या होगा, विश्व की सारी कंपनियां इस पर टूट पड़ेंगी, दवा बनाने वाली कंपनियां, और इसका पेटेंट करवा लेंगी। जो कंपनी पेटेंट करवाएगी उससे कोरोना का दवा बना के इसको बेचना शुरू कर देगी। तो कल तक जो पौधा जिसके बारे में हम नहीं जानते थे, उसका कोई उपयोग नहीं था, और आज उससे कोरोना की दवाई बनने लगी, तो यह क्या हो गया, यह उपयोगी बन गई, यह संसाधन बन गई और इसका आर्थिक मूल्य भी हो गया। तो यही चीज़ है जो कि यह इसको आपको समझाना चाहता है। अब कहता है तकनीक। तकनीक क्या है, टेक्निक क्या है? तो नवीन ज्ञान एवं कौशल का प्रयोग नई वस्तुओं के आविष्कार के लिए करना क्या है, टेक्निक है। जैसे देखिए पहले मोबाइल नहीं था, अब मोबाइल बन गया, तो टेक्निक से ही मोबाइल बनाना। अब हम बातें कर पा रहे हैं, पहले बात करने के लिए ना फ़ोन होता था, ना मोबाइल होता था, ना देखने के लिए टीवी होता था, लेकिन ये सब टेक्निक के द्वारा ही संभव हो सका है। और पेटेंट, पेटेंट क्या होता है? तो पेटेंट का मतलब होता है, इसका तात्पर्य किसी विचार अथवा आविष्कार पर एकाधिकार से है। जैसे मैंने आविष्कार किया कि मैं कोरोना की दवा बना सकता हूँ और इस पौधे से मैं कोरोना की दवा बना सकता हूँ, ये मेरा आविष्कार हुआ, तो मैं इसका पेटेंट करवाऊंगा। अब दुनिया की कोई भी दूसरी कंपनी इस अधिकार को नहीं ले सकती है, मैं सिर्फ कोरोना की दवा बनाऊंगा और मैं उसको बेचूंगा, तो ये पेटेंट होता है। उसके बाद नेक्स्ट है कि अपने परिवारजनों से उन संसाधनों के बारे में जानने की कोशिश कीजिए एवं उनकी सूची बनाइए जिनका प्रयोग आज आप कर रहे हैं परंतु वह पहले उपलब्ध नहीं थे। तो सिंपल सी बात है बच्चों कि आप जो मोबाइल का प्रयोग कर रहे हैं, मोबाइल फ़ोन का, यह मोबाइल फ़ोन पहले नहीं था। आप जिस टीवी का उपयोग कर रहे हैं यह टीवी भी पहले नहीं था। आप कंप्यूटर का उपयोग कर रहे हैं, तो यह कंप्यूटर भी पहले नहीं था। तो ये सारी वस्तुएं हैं जो पहले नहीं थी। सोचिए किस वजह से आज आप उनका उपयोग कर रहे हैं। तो इस सब का उपयोग आप किस वजह से कर रहे हैं? तो आप इसका उपयोग तकनीक के वजह से कर रहे हैं। तकनीक, ठीक ना, टेक्निक। जब आपकी टेक्निक डेवलप हुई तब ये सारे सामान बने, इनका आविष्कार हुआ और हम इनका उपयोग आज भी कर रहे हैं। अब यहाँ कुछ प्रश्न हैं जो कि आपके लिए दिए गए हैं। उपरोक्त गतिविधि के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ तीन प्रश्न हैं। किसी वस्तु के संसाधन के रूप में परिवर्तित होने के लिए किन-किन विशेषताओं का होना आवश्यक है? और प्रश्न दो है कि कोई वस्तु किन घटकों के कारण संसाधन के रूप में परिवर्तित होती है, अपने आसपास से उदाहरण दीजिए। और फिर प्रश्न तीन है, तालिका एक में आपने जो सूची बनाई है उससे आधार पर वर्गीकृत कीजिए। वस्तुएं जिन्हें हम प्रकृति से प्राप्त करते हैं इसको एक लाइन में लिखना है, और वस्तुएं जिन्हें हम मनुष्य द्वारा बनाया जाता है इसे दूसरी लाइन में लिखना है। तो चलिए इन प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। प्रश्न एक है कि किसी वस्तु के संसाधन के रूप में परिवर्तित होने के लिए किन विशेषताओं का होना आवश्यक है? तो इसका उत्तर है, किसी वस्तु का संसाधन के रूप में परिवर्तित होने के लिए समय, तकनीक और वाणिज्यिक मूल्य का होना आवश्यक है। और उसके बाद प्रश्न दो है कि कोई वस्तु किन घटकों के कारण संसाधन के रूप में परिवर्तित होती है, अपने आसपास से उदाहरण दीजिए। तो इसका उत्तर है कि कोई वस्तु समय और तकनीक दो घटकों के कारण संसाधन के रूप में परिवर्तित होती है। जैसे अगर कोई पौधा अचानक से कोई औषधि बन जाए तब वह संसाधन के रूप में परिवर्तित हो सकती है क्योंकि उसकी मांग बढ़ जाएगी। और प्रश्न तीन है कि तालिका एक में आपने जो सूची बनाई है उसे निम्नलिखित आधार पर वर्गीकृत कीजिए। और पहला आधार है कि वस्तुएं जिन्हें हम प्रकृति से प्राप्त करते हैं तो उसको एक लाइन में लिखना है। तो चावल, मिट्टी, पेट्रोल, लकड़ी आदि ये सभी क्या हैं, प्रकृति से प्राप्त करते हैं। और वे वस्तुएं जिन्हें हम जिन्हें मनुष्य द्वारा बनाया जाता है जैसे ईंट, बेड, चम्मच, कमीज इत्यादि। तो बच्चों यह थी आपकी आज की पहली Worksheet और आप हमारे साथ बने रहिए। आपकी सारी Worksheet इस चैनल पर आने वाले हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के बीच भी शेयर कीजिए, क्योंकि यह पहली Worksheet है, सबको पता चल जाए कि आपकी ऑनलाइन पढ़ाई शुरू हो चुकी है। और आप हमारे साथ बने रहिए, आपकी सारी पढ़ाई इस चैनल पर होने वाली है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.